Hello guys, welcome back to Pro eGyan. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आप अपनी Google play store ID बना सकते हैं। अगर आप एंड्रॉयड स्मार्टफोन का यूज करते हैं तो play store id के बिना आप अपने एंड्रॉयड स्मार्टफोन पर किसी भी तरह के ऐप और गेम को डाउनलोड नहीं कर सकते हैं। ये एक काफी इंपॉर्टेंट टूल है जो आपको जरूरी ऐप और सर्विसेज को यूज करने में मदद करता है, जिससे आप अपने स्मार्टफोन पर अलग अलग तरह के एप्लीकेशन और गेम को डाउनलोड कर सकते हैं। तो play store id आपकी सिक्योरिटी की भी देखभाल करता है, जिससे आपके पर्सनल डेटा और डिवाइस की सिक्योरिटी बनी रहती है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आप आसानी से अपनी play store id बना सकते हैं और इसका यूज कर सकते हैं। इसके साथ ही हम आपको कुछ टिप्स देंगे जो आपकी इस आईडी को सिक्योर रखने में मदद करेगी। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं play store id kaise banaye. सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद आदिल और आप देख रहे हैं Pro eGyan. दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और इस चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए। तो play store id बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने स्मार्टफोन में play store ऐप को ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको साइन इन का ऑप्शन मिलेगा, पर क्लिक करेंगे। अब इसके बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप क्रिएट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, for my personal use, for work और माई बिजनेस। आपको फॉर माई पर्सनल यूज पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप अपनी आईडी का जो नाम रखना चाहते हैं वो नाम इंटर कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ इंटर करनी है। इसके बाद जेंडर पर क्लिक करके आप अपने जेंडर को चूज कर लेंगे। इसके बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपके नाम से रिलेटेड यूनिक आईडी आ जाएगी। आप जो भी आईडी को सिलेक्ट करना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप अपनी खुद की आईडी बना सकते हैं। उसके लिए create your own Gmail address पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप जो भी नाम से आईडी बनाना चाहते हैं उसको यहाँ पर इंटर कर देंगे। आईडी को इंटर करने के बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपने जो भी नाम इंटर किया है अगर वो नाम अवेलेबल होगा तो आप नेक्स्ट पेज पर चले जाएंगे, लेकिन अगर आप जिस नाम से आईडी बनाना चाहते हैं वो नाम अवेलेबल नहीं होगा तो आपको इस तरह का मैसेज आएगा। यहाँ पर आप आगे पीछे कुछ भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं सेवन ऐड कर देता हूँ। इसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड इंटर करेंगे जिसमें लेटर, नंबर और सिंबल शामिल हो सकते हैं। पासवर्ड को इंटर करने के बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पर आपको यस I am इन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपकी ईमेल आईडी आ जाएगी रिव्यू के लिए। यहाँ पर आप अपनी आईडी को देख सकते हैं और इसको नोट करके कहीं पर रख सकते हैं ताकि आपको जब भी जरूरत पड़े तो आप इसका यूज कर सकें। इसके बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको प्राइवेसी एंड टर्म को एक्सेप्ट करना है, इसके लिए स्क्रॉल करेंगे। इसके बाद I agree पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर पेज बैक हो जाएगा। सो कॉन्ग्रेचुलेसन, आपकी जीमेल आईडी बन गई है। अब आप play store का यूज करके अपने एंड्रॉइड स्मार्टफोन में किसी भी ऐप और गेम को डाउनलोड कर सकते हैं। बस आपको play store पर आना है और अपने पसंद का किसी भी ऐप को सर्च करना है। इसके बाद आप अपने एंड्रॉइड स्मार्टफोन में उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ अब आपको बताते हैं कि अपनी आईडी को सिक्योर कैसे करें।
इसके लिए आपको सबसे पहले अपने स्मार्टफोन में play store को ओपन करेंगे। अब आपको ऊपर प्रोफाइल के आइकन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने एक पॉपअप ओपन होगा। यहाँ पर आपको मैनेज योर गूगल अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे गूगल के अकाउंट पेज पर। यहाँ पर आपको सबसे पहले पर्सनल इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपको फोन नंबर का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है। इसके लिए ऐड नाउ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर पास की कंफर्म करने का ऑप्शन आएगा, तो इसके लिए कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके फोन में जो भी लॉक लगा है उससे अनलॉक करेंगे। इसके बाद ये पेज रिडायरेक्ट हो जाएगा। इसके बाद बैक करेंगे। इसके बाद आपको ऊपर स्क्रॉल करना है और आपको सिक्योरिटी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको रिकवरी फोन का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको ऐड रिकवरी फोन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है। इसके बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद गेट कोड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उसको यहाँ पर इंटर कर देंगे और वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका रिकवरी मोबाइल नंबर इंटर हो जाएगा। तो इससे होगा क्या, अगर आप अपनी आईडी का पासवर्ड फ्यूचर में भूल जाते हैं तो आप उसको रीसेट कर सकते हैं दोबारा से। इसके बाद बैक करेंगे। यहाँ पर आपको रिकवरी ईमेल पर क्लिक करना है। यहाँ पर अगर आपके पास कोई पहले से ईमेल आईडी है या आपके फैमिली के पास है तो वो यहाँ पर इंटर कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद उस ईमेल आईडी पर एक वेरिफिकेशन कोड आया होगा, उसको यहाँ पर इंटर कर देंगे। इसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपकी रिकवरी ईमेल आईडी वेरीफाई हो जाएगी। इसके बाद बैक कर लेंगे। तो इस तरह से आप Google play store ID बना सकते हैं और इसका यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई सवाल है तो हमें कमेंट में बताएं। और अगर आप अपने स्मार्टफोन को सिक्योर रखना चाहते हैं और उसका सेफली यूज करना चाहते हैं तो हमारे साथ बने रहें। हम नए यूजफुल तरीके और लेटेस्ट अपडेट के साथ आते रहेंगे। अपने मोबाइल फोन से रिलेटेड और भी जानकारी के लिए हमारे youtube channel को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank for watching this video.